Welcome to study IAS. दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आप सभी के साथ यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल डिस्कस करने वाला हूँ। जो आर्टिकल हमें ये बता रहा होगा कि जो अर्थ का पहला लैंड मास है जो इमर्ज होने वाला है उसके बारे में, और जो जगह बताई जा रही है वो है झारखंड में Singhbhum करके। इसी के बारे में हम लोग देखने वाले हैं कि किस तरीके से एक काफ़ी बड़ा जो लैंड मास है वो अब इमर्ज होता हुआ हमें दिखाई दे रहा है। इमर्ज का बेसिकली मतलब क्या है कि जो सरफेस की क्रस्ट है, हमारी जो अर्थ का जो क्रस्ट है सरफेस, वो यहाँ पे और ऊपर दिखाई देगा, और अगर वो ऊपर जाएगा तो इसका मतलब जो पानी का लेवल रहता है वो फिर डाउन होता जाएगा। आप लोग को पता होगा यहाँ पे बोयंसी जो लॉ है वो लगता है इस वजह पे। ओके, तो इसी के बारे में हम लोग अपनी आज की पूरी वीडियो में डिस्कस कर रहे होंगे, और वीडियो आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है क्योंकि ऐसे जो आर्टिकल्स हैं ये काफ़ी इंटरेस्टिंग आर्टिकल देखने को मिलते हैं, और जो चीज़ें यहाँ पे आप लोगों के लिए कुछ न्यूज़ लेके आती है और उसके बारे में जानना आप सभी लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। ओके, तो इसी के बारे में वीडियो में डिस्कस कर रहे होंगे, लेकिन उससे पहले आप सभी के लिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन Unacademy की तरफ से। स्पेशल प्राइस वीक चल रहा है, टेन परसेंट का डिस्काउंट है कॉम्बो पे दस से सत्रह नवंबर तक। कोड यूज़ कीजिएगा UPSC और ये डिस्काउंट आप लोग को मिल जाएगा। जागृति अवस्थी जी जिनकी एयर टू आई है वो भी यहाँ पे Unacademy से बिलोंग करती हैं। नहीं केवल ये पर टॉप ट्वेंटी में सेवन रैंकर, टॉप फिफ्टी में फिफ्टीन एंड ओवरऑल वन सेवेंटी से ज़्यादा बच्चों ने इस एग्जाम को क्रैक करा है Unacademy के साथ मिलकर। Unacademy में है top educators, comprehensive test series, high quality का मटेरियल, डाउट क्लियरिंग सेशन और कॉम्प्रिहेंसिव कवरेज करंट अफेयर्स का। देखिए दोस्तों, आप सभी लोगों के लिए यहाँ पे फ्री टेस्ट सीरीज है। अब यहाँ डेली स्टैटिक क्विज पंद्रह M C Q, T twenty daily current affair पंद्रह M C Q, Unacademy combat पचास एम सी क्यू है हर एक संडे के लिए सुबह ग्यारह बजे। यहाँ पे चौदह नवंबर से आप लोगों के लिए होने वाला है करंट अफेयर कॉम्बैक्ट, ओके, जहाँ पे आप खुद को एनरोल कर सकते हैं और जो कोड है STUDY IAS उसे यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे एडिशनल टेन परसेंट का डिस्काउंट है अगर आप लोग हमारा कोड STUDY IAS use करते हैं तो, तो आपको यहाँ पे आप मान लीजिए तुरंत ही टेन परसेंट का डिस्काउंट देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं वीडियो में आगे और देखते हैं इसके बारे में कि जो अर्थ का पहला ऐसा आप कह सकते हैं लैंड मास है जो कि हमें इमर्ज होता हुआ दिखाई देता है। देखिए नई स्टडी यहाँ पे मिली है जो कि बताती है कि जिस हिसाब से लोगों को ये मानना था, आप सभी को पता होगा कि जो कॉन्टिनेंट हैं जो कि आप कह सकते हैं रोज़ हुए हैं, रोज़ का मतलब कि ऊपर आ गए हैं जो, और ओशन से लगभग 2.5 बिलियन ईयर्स पहले ही, लेकिन यहाँ बताया गया है कि ये चीज़ें जो हैं वो उससे पहले हुई हैं, मतलब कह सकते हैं 700 मिलियन ईयर पहले ही ये चीज़ें हो गई थी। लगभग 3.2 बिलियन ईयर्स पहले हमें ये चीज़ें देखने को मिली थी कि जो आप कह सकते हैं कॉन्टिनेंट हैं जो कि आप मान सकते हैं पहले आपको पता होगा कि ऐसे करके होंगे धरती क्रस्ट पे, लेकिन धीरे धीरे करके वो इमर्ज होते गए, इमर्ज होते गए और एक पहाड़ का जो फॉर्म है वो उन्होंने ले लिया। ओके, और अभी बताया जा रहा है कि अभी तक आप कह सकते हैं सबसे जल्दी जो कॉन्टिनेंटल लैंड मास है जो कि यहाँ पे इमर्ज होगा वो झारखंड का जो Singhbhum रीजन है वहाँ पे हमें देखने को मिलेगा। ओके, मैं बता दूं आपको काफ़ी सारे जो यहाँ पे रिसर्चर्स हैं जो कि India, Australia और US से हैं, उन सभी ने एक journal PNAS के अंदर ये बातें बताई हैं कि जो आप कह सकते हैं यहाँ पे काफ़ी बड़ा जो लैंड मास है वो इमर्ज होता हुआ हमें दिखाई देने वाला है।
देखिए दोस्तों, यहाँ बताया गया है कि जो सैंड स्टोन है वो पाए गए हैं Singhbhum में। बताता हूँ कैसे। काफ़ी सारे यहाँ पे जो साइंटिस्ट हैं उन्होंने ये बताया है कि उन्होंने सैंडस्टोन को देखा है Singhbhum के अंदर, जो कि आप कह सकते हैं काफ़ी बड़ा जियोलॉजिकल सिग्नेचर रहा है। अगर हम लोग हमारे पुराने जो एशियन रिवर चैनल्स हैं उनकी बात करें तो जो हमारे यहाँ पे टाइडल प्लेन्स हैं, जो बीचेस हैं, जो कि लगभग 3.8 बिलियन ईयर पुराने हैं, वहाँ पर ये बातें हमें देखने को मिलती थी, जो कि आप कह सकते हैं यहाँ पे सबसे पहले ऐसा जो क्रस्ट होगा अर्थ का जो कि एक्सपोज होगा एयर पे। देखिए दोस्तों, उन्होंने ये बताया है कि जिस हिसाब से जो यहाँ पे पहली बार जो लैंड मास है जो कि बनेगा वो यहाँ पे सेडिमेंट्री रॉक से होगा, क्योंकि उस रीजन में यहाँ पे सैंडस्टोन पाए गए हैं। बेसिकली सैंडस्टोन क्या है, ये एक तरीके के सेडिमेंट्री रॉक होते हैं। ओके, यहाँ पे मैंने आपको यह बता रखा है कि जिस तरीके के उन्होंने यहाँ पे सेडिमेंट्री रॉक पाए मिले हैं जो उन्हें उन्हें यहाँ ये लोग सैंडस्टोन के नाम से जानते हैं। उन्होंने ये भी कहा है कि उसके बाद यहाँ पे निकालने के बाद, मतलब इसको जो उन्होंने पा लिया उसके बाद क्या हुआ, उन्होंने ये सोचा कि इसकी एज वगैरह निकाली जाए, किस कंडीशन में ये बने हैं, इस सभी के बारे में निकाला गया और इसकी मदद से, मतलब कि यूरेनियम की मदद से और आप कह सकते हैं लीड जो कॉन्टिनेंट उनके टिनी जो मिनरल्स थे उनकी मदद से उन्होंने ये चीज़ें पता लगाई कि आखिर जो रॉक रॉक हैं ये कितने पुराने हैं और कहाँ पर बने हैं। तो देखिए ये बताया गया है उस रिसर्च से कि ये रॉक जो है ये 3.1 बिलियन ईयर पुराने हैं और आप कह सकते हैं ये पाए जाते हैं जैसे आपकी हमारी जो एशियंट रिवर है वहाँ पे, जो बीचेस हैं वहाँ पे, जो सेलो सीज हैं वहाँ पे ये चीज़ें जो हैं वो हमें देखने को मिलती हैं। ओके दोस्तों, साथ ही साथ दोस्तों ये बताया कि जितनी तरीके की यहाँ पे वाटर बॉडीज़ रही हैं जो कि कह सकते हैं मात्र एग्जिस्ट होती थी कॉन्टिनेंटल लैंड पे, वो भी देखने को मिली है हमें। और लगभग बताया जा रहा है कि जो ये Singhbhum रीजन रहा है ये काफ़ी आप कह सकते हैं अबव है ओशन से, लगभग 3.1 बिलियन ईयर पहले से ही ये ओशन के ऊपर हमें देखने को मिला है। काफ़ी सारे और भी ऐसे पैचेस हमें दिखे हैं कॉन्टिनेंटल लैंड के जो कि यहाँ पे Australia में है या फिर साउथ अफ्रीका में है। तो इन दोनों ही जगह पे हमें ऐसे पैचेस जो हैं वो देखने को मिले हैं कि आप कह सकते हैं कि ये जो आप कह सकते हैं कॉन्टिनेंट है वो ऊपर आता हुआ दिखाई दिया है हमारे जो क्रस्ट है उसके ऊपर। आप देखिए जो एनालिसिस उन्होंने करा है उसके बेसिस पे भी काफ़ी सारी जो रिपोर्ट है वो हमें यहाँ पता लगती है। जैसे कि जितने भी यहाँ पे जो स्टडी हमें देखने को मिली है वो स्टडी जो है वो ग्रेनाइट्स पे करी गई है, जो कि यहाँ पे बनते हैं कॉन्टिनेंटल क्रस्ट की वजह से, और ये चीज़ें जो हैं वो हमें मिली हैं Singhbhum रीजन पे भी। ये जो ग्रेनाइट्स हैं ये लगभग 3.5 से लेकर 3.1 बिलियन ईयर्स पुरानी हैं और ये बनते हैं काफ़ी सारी जब यहाँ पे एक्सटेंसिव वॉल्केनिज्म होता है। और ये जो हुआ है ये हुआ है लगभग 35 से 45 किलोमीटर डीप, मतलब कि अर्थ के इतना अंदर जाके जो वॉल्केनिज्म हुआ है उसकी वजह से आप कह सकते हैं हमें ये जो आप कह सकते हैं जो इमर्ज होता हुआ लैंड मास है वो हमें दिखाई देता है। ओके, और ये बताया जा रहा है कि ऐसी जो चीज़ें हैं जो कि आप कह सकते हैं वॉल्केनिज्म है जो कि ऊपर होता हुआ दिखाई दे रहा है या फिर और वॉल्केनिज्म हो रहा है यहाँ पे, वो कभी ना कभी आप कह सकते हैं बंद हो जाता है, कभी होता रहता है। और जब ऐसा होता है, और ये कब तक होता है कि जब तक उसका जो मैग्मा है वो यहाँ पे सॉलिडिफाई नहीं हो जाता और एक काफ़ी मोटी यहाँ पे जो कॉन्टिनेंटल क्रस्ट है वो नहीं बना, बना देता है, और ऐसी ही कॉन्टिनेंटल क्रस्ट जो है वो हमें उस एरिया में दिखी है। ओके, अब ये देखिए ये जो ये जो आप कह सकते हैं थिकनेस है ये काफ़ी लेस डेंसिटी की भी है। और इसके साथ ही साथ दोस्तों उन्होंने ये भी कहा है कि ऐसे जो कॉन्टिनेंटल क्रस्ट जो होती हैं जो कि इमर्ज हो जाती हैं उनके आप कह सकते हैं जितने भी सराउंडिंग के ओशनिक क्रस्ट होते हैं वो भी काफ़ी आप कह सकते हैं नीचे जाते हुए दिखाई दिया देते हैं, क्योंकि किसकी वजह से, यहाँ पे बोयंसी लॉ की वजह से। आप सभी ने ये बोयंसी लॉ जरूर पढ़ा होगा अपनी क्लासेस में। देखिए दोस्तों क्या होता है, यहाँ पे जितने भी यहाँ पे रिसर्चर्स हैं उन्होंने ये कहा है कि वो मानते हैं कि अभी तक ज-, सबसे जल्दी जो है यहाँ पे जो इमरजेंसी होगी, यहाँ पे आप कह सकते हैं जो इमरजेंसी यहाँ पे देखने को मिलेगी हमें कॉन्टिनेंट की, वो हमें इस एरिया में देखने को मिलेगी, Singhbhum वाले एरिया में। क्योंकि क्या होगा दोस्तों कि वहाँ पे आप कह सकते हैं जिस तरीके के जो वहाँ के प्रोलिफेरेशन और आ-, जितने भी यहाँ के फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिज्म होते हैं उन सभी का यहाँ पे प्रोलिफेरेशन हुआ है, उस वजह से ये चीज़ें हमें यहाँ देखने को मिलती हैं। और अगर ऐसी चीज़ें देखने को मिलती है तो वहाँ पे जो लेवल है ऑक्सीजन का वो भी उस एटमॉस्फेयर में बढ़ जाएगा। और अगर उस वाले एटमॉस्फेयर में ये चीज़ें बढ़ती हुई दिखाई देती हैं तो दोस्तों क्या होगा कि बेसिकली जैसे ही कोई नया लैंड बनेगा तो वो क्या क्रिएट करेगा, एक सैलो सी, जो कि आप कह सकते हैं लगून्स की तरह बन जाएगा। ओके, तो ये सारी बातें हमें यहाँ देखने को मिलती हैं, जिस हिसाब से ये जो आप कह सकते हैं पहली बार जो है अर्थ का कोई एक काफ़ी बड़ा जो लैंड मास है वो इमर्ज होता हुआ दिखाई देता है। और ये जो हो रहा है ये कहाँ हो रहा है, झारखंड के Singhbhum रीजन के अंदर। ओके, तो यही है तो दोस्तों पूरी वीडियो, जहां पे आई होप कि अब आपको पता लग गया होगा। अगर आपके कोई सजेशन है तो वो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं जरूर उन पर काम करूंगा। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ नाइस डे।